दोस्तों, अगर इस तरीके से पैसा बनाना चाहते हैं stock market से लर्निंग करके, तो आप कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। लर्निंग अर्निंग के कॉन्सेप्ट पे आगे बढ़िए। तो सबसे पहले मैं आपको जो पर्टिकुलर न्यूज़ देने जा रहा हूं तो उसमें साथ में ये लिखा है, सामने देख लीजिए, अगर आप share market में पैसा लगाते हैं तो ये जो खबर है, ये जो न्यूज़ मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और ऐसी इंपॉर्टेंट न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप ट्रेडर हैं तो ये न्यूज़ आपको टोटली इंपैक्ट करने वाली है 1 नवंबर से। 1 नवंबर से देखिएगा आपको टोटली इंपैक्ट करने वाली है विद इन 5 डेज में। तो आपको ये पता होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे शेयर बाजार में पैसा लगाने वालों के लिए बड़ी खबर आ चुकी है और 1 नवंबर से ये चीज़ क्या हो जाएगी, लागू हो जाएगी। अगर आपको नहीं पता होगा तो फिर वही चीज़ है ना कि आप 10 ट्रेड लेकर 15 ट्रेड लेकर ग्रीन में क्लोज करोगे अपने अकाउंट को, बट आपका मार्जिन, आपका फंड अगले दिन माइनस में ही आएगा, अगले दिन घटकर ही आएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि इससे stock market पे बहुत इम्पैक्ट पड़ता है जब ये चेंजेस मार्केट में एग्जीक्यूट होते हैं। तो इससे Trading स्टाइल में चेंज होता है, ऑपरेटर्स भी अपने बहुत स्टाइल को चेंज करते हैं, बिग ट्रेडर भी अपने स्टाइल को चेंज करते हैं, जो कि आपको पहले से पता होना चाहिए। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बीएसई ने चार्ज बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। अब चार्ज आप जानते हो कितना बड़ा इंग्रेडिएंट है, यानी कि आप अगर ओवर Trading करते हो तो ये चीज़ आपके लिए एकदम कर्स जैसा है, अभिशाप जैसा है कि अगर आप ये कर रहे हो, आप दिन में बहुत मल्टीपल ट्रेड लेते हो, बहुत ज़्यादा मल्टीपल ट्रेड लेते हो, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे आपके पैसे जेब से जाने वाले हैं, जिसको आपको अपनी स्किल के अकॉर्डिंग क्या करना है, सुधारना है। तो आप देखेंगे देश का सबसे बड़ा एक्सचेंज ने बड़ा फैसला लिया है और कारोबार से जुड़े चार्जेस को बढ़ा दिया है। यानी कि जितने भी आप देखिएगा stock market में Trading, इन्वेस्टमेंट जो भी चीज़ें करते हो, ये सारे चार्जेस उन्होंने बढ़ा दिए हैं। मुख्य रूप से S&P BSE Sensex option पर लागू होंगे। नए चार्जेस 1 नवंबर 2023 से लागू हो जाएंगे। और आपको पता है जब ये चार्जेस बढ़ते हैं तो यहाँ पे स्टाइल और trend of the market change होता है। ऑप्शन सेलर के लिए पिछली बार देखिएगा अपडेट आए थे, चार्जेस बढ़ के आए थे, ट्रेंड चेंज हुआ। अब देखिएगा मार्केट में volatility after that particular news बढ़ गई है। तो S&P BSE Sensex option के लिए ट्रांजैक्शन चार्जेस के बारे में जानिए। 3 करोड़ तक के टर्नओवर के लिए अब चार्जेस 500 प्रति करोड़ रुपए देने पड़ेंगे, यानी कि 500 रुपए प्रति, जितना बड़ा टर्नओवर उतना ज्यादा अमाउंट आपको देना पड़ेगा। 500 रुपए प्रति करोड़, यानी कि 3 करोड़ तक जाएंगे आप तो ये तकरीबन तकरीबन 1500 हो जाएगा। अब चार्जेस देखिएगा आपके सामने है, 3 करोड़ से अधिक और 100 करोड़ तक के टर्नओवर के लिए आपको 3750 प्रति तय किए गए करोड़ पे करना पड़ेगा। अब आप ये समझिए, आप ये सोचोगे तो करोड़ों तक नहीं आप पहुंचते हो। आप टर्नओवर देखिए, यहाँ पे टर्नओवर की बात हो रही है, आपके ट्रेड आपके प्रॉफिट की बात नहीं हो रही है। टर्नओवर आपका पता चलता है जब मल्टीप्लाई करके आप अमाउंट लाते हो वो, कि एक्चुअल में वो अमाउंट अगर आपको बाय करना होता तो कितना ज़्यादा बड़ा टर्नओवर होता, वो आपके बैलेंस शीट स्टेटमेंट में आता होगा, आपके स्टेटमेंट जो आते हैं इवनिंग में उस पर आता होगा, ईयरली स्टेटमेंट को देखिएगा उसमें आता होगा, डेली स्टेटमेंट में भी आपको देखने को मिलता है कि आज आपने पूरे दिन में कितना टर्नओवर किया। तो टर्नओवर के हिसाब से यानी कि 3 करोड़ तक आपको 500 रुपये प्रति, यानी 1500 रुपये 3 करोड़ तक देने हैं। और उसके बाद चौथे करोड़ पे 4 करोड़ का हो गया तो 3750 आपको प्रति करोड़ तय किए गए हैं, उस पे आपको देने पड़ेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता रहा हूं। 100 करोड़ से देखिएगा 750 करोड़ तक के टर्नओवर के लिए 3500 प्रति करोड़ चार्जेस लगेंगे। और इसके ऊपर अगर आप जाएंगे तो आप देख सकते हैं उसके हिसाब से आपके लेन देन बढ़ते जाएंगे, 3000 प्रति करोड़ हो जाएगा। इस तरीके से टर्नओवर जितना तेजी से आपका बढ़ेगा उतने तेजी से आपके चार्जेस कटते जाएंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पूरी तरीके से पूरा इन्होंने ब्रीफिंग कर दी है, 1500 करोड़ के ऊपर तक की ब्रीफिंग कर दी है और उसके ऊपर 2000 करोड़ तक की ब्रीफिंग कर दी है कि आपको कितना शुल्क देना पड़ेगा। जब ये एप्लीकेबल होगा तो बिग प्लेयर इससे इंपैक्ट होंगे, बिग ऑप्शन प्लेयर जो हैं उनके चार्जेस बढ़ेंगे तो उनके इंपैक्ट बढ़ेंगे, तो बढ़ेंगे तो उससे लिक्विडिटी पे फर्क आएगा, stock market की लिक्विडिटी पे इससे फर्क आता है चार्जेस बढ़ने से। तो वो फर्क आपको 1 नवंबर से देखने को मिलेगा या फिर इस फ्राइडे के बाद से देखने को ही मिल जाए, इस फ्राइडे के बाद से ही देखने को मिल जाए, जिससे stock market में काफी वोलेटिलिटी बढ़ जाएगी 1 नवंबर तक या फिर 1 नवंबर के बाद एक हफ्ते तक। तो इसलिए फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.